तो clash of clans में फाइनली आ चुका है अपना Goblin Builder एंड भाई साहब ये इवेंट गेम में रहने वाला है 60 डेज के लिए, 61 डेज के लिए sorry. And work for hire जो ये इवेंट है इसके अंदर क्या होगा बेसिकली, ये Goblin Builder कैसे काम करेगा, चलिए सारी चीज़ें देखते हैं। ये आपके लिए एक एडिशनल रिसर्चर भी बन सकता है या आप लोगों के लिए एक एडिशनल बिल्डर भी बन सकता है। बस इसको चाहिए थोड़े बहुत जेम्स, जो कि हमारे पास बिल्कुल है नहीं, पर हम उसका भी जुगाड़ करेंगे। वैसे मेरे आप देख सकते हो करंटली पांच बिल्डर बिजी हैं। अगर हम लोग इसके ऊपर क्लिक करते हैं जो हमारा Goblin Builder है, तो ये क्लियरली बोलता है hey chief, need some help with building or researching, I can help you if you want me with a few gems for my time. Okay, तो ये इसका बेसिक प्लान है। अब नीचे आप देखो, I can only help you, uh, I can only help with building if you have five builder huts. तो अगर आपके पास पाँच से कम बिल्डर हट्स हैं तो आप इसको यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो फिलहाल हमारे जो है छह बिल्डर्स अवेलेबल है, तो I think हम लोग इसे यूज़ कर पाएंगे। This is our seventh builder. सबसे पहले आपको मैं लैबोरेटरी का दिखा देता हूँ। मेरे लैबोरेटरी में करंटली ऑलरेडी फोर आवर्स के लिए कुछ यहाँ पे चल रहा है, लेकिन अगर मुझे कुछ और अपग्रेड करना है तो मैं इसको as a second researcher use कर सकता हूँ। So this goblin builder can work as a second researcher in laboratory. ये पहली चीज़ हो गई। एंड करंटली हमें यहाँ पे इसकी जरूरत नहीं है, पर फिर भी कुछ अगर हम अपग्रेड करने की ट्राई करेंगे तो ये देख सकते हो आप लोग यहाँ पे अपना जो है एलिक्सर पहले कम पड़ रहा है। एक काम करते हैं हम लोग, हम लोग सबसे पहले यहाँ पर अपने र्यून्स यूज़ कर लेते हैं। मैं यहाँ पे र्यून ऑफ, मेरे पास डार्क एलिक्सर है नहीं, र्यून ऑफ गोल्ड मेरे पास है, तो मैं र्यून ऑफ गोल्ड ऐड कर लेता हूँ। मेरा स्टोरेज अब फुल हो चुका है। एंड चलिए अब देखते हैं क्या ये चीज़ों को अपग्रेड करता है। सबसे पहले मैं अपना एक बिल्डर और बिजी कर लेता हूँ, जो कि मैं किसी एक छोटे मोटे डिफेंस को अपग्रेड लगा लेता हूँ। Let's see हम लोग क्या अपग्रेड करेंगे। हम लोग एक आर्च टावर अपग्रेड कर लेते हैं फॉर the example, या फिर एक विजार्ड टावर में भी। Let's go for the wizard tower. And अब मेरे पास जो लूट है बची हुई उसके साथ मैं इस Goblin Builder को क्या यूज़ कर सकता हूँ, चलिए हम लोग यहाँ पे लाइव देखते हैं। फॉर एग्जांपल मुझे इस हिडन टेस्ला को अपग्रेड करना है जो कि यहाँ पर है। एंड अब देखते हैं हमारा यहाँ पे Goblin Builder आ जाएगा और ये मांग रहा है three twenty one gems. And as you all can see मेरे पास नहीं है three twenty one gems. So this was just example, अगर आप यूज़ करना चाहते हो तो किस तरीके से काम करेगा। मैं आपको एक बहुत ही परफेक्ट एग्जांपल दिखाता हूँ, लाइव इसे यूज़ करके हम देखने वाले हैं। जैसे मेरी वॉल है भाई साहब, ये लेगी 3.4 मिलियन, लेकिन मेरी यहाँ पे वॉल अपग्रेड करने के लिए भाई मेरे पास बिल्डर नहीं है, तो ये मेरी वॉल अपग्रेड कर सकता है विथ 10 जेम्स। I know थोड़ा एक्सपेंसिव है, लेकिन ठीक है भाई, क्या कर सकते हैं, कर दिया इसने। तो इस तरीके से काम करता है भाई ये Goblin Builder. एंड अब मैं जेम्स नहीं खर्च करूंगा, I need this gems for the one gem donation, तो इसलिए मैं यहाँ पर जेम्स को वेस्ट नहीं करने वाला हूँ। ऑफकोर्स इस जगह पे तो एटलीस्ट नहीं करूंगा, सिर्फ आपको दिखाने के लिए मैंने दस जेम्स वेस्ट कर दिए। सो अगर आपके पास बहुत सारे जेम्स हैं थाउजेंड्स में, तो तब आप इस चीज़ को यूज़ कर सकते हो, मे बी तब आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है। Same goes for your laboratory. जैसे हम यहाँ पे इलेक्ट्रो टाइटन हम लोग अपनी लैबोरेटरी के अंदर अपग्रेड करना चाहें तो हम लोग यहाँ पे करंटली इसको सेकंड रिसर्चर की तरह यूज़ करके कर सकते हैं। So this is the use of Goblin Builder, जो कि अभी आप अनलॉक कर चुके होंगे मोस्ट ऑफ लोग, अगर आपके पास फाइव बिल्डर्स हैं। अगर नहीं है फाइव बिल्डर तो शायद आपके यहाँ पर ये विलेज के अंदर शो नहीं कर रहा होगा। एंड जितने लोगों के पास है भाई, अभी 61 डेज आपके पास है, आप आराम से जब जब इसकी हेल्प आपको लगे, जैसे आपके कभी पाँच के पाँच बिल्डर बीस हो चुके हैं ना, बहुत ही अर्जेंट कुछ अपग्रेड करना है, सो एट that time ये चीज़ बहुत ही हेल्प कर सकती है। एंड I think ये नॉर्मल चीज़ों में तो इतना ज़्यादा हेल्प नहीं करता अगर आपके पास ज़्यादा जेम्स नहीं है, पर इमरजेंसी सिचुएशन में डेफिनेटली आपको ये हेल्प कर सकता है। सो वेल गाइस, कैसा लगा आपको ये Goblin Builder work for hire event, comment section में जरूर बताना। एंड ये तो अपना आज का वीडियो, आपको बस यहाँ पे बेसिकली मुझे समझाना था कैसे ये काम करता है। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आई है please make sure to hit that like and subscribe button. सुबह हम लोगों ने एक और वीडियो बनाई थी जहां पर ये डेली फ्री रिवॉर्ड जो मिल रहे हैं clash of clans में कैसे मिल रहे हैं पूरा आपको मैंने एक्सप्लेन किया था, तो उसे भी आप चेकआउट कर सकते हो। एंड यस गाइस, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, ऐसी clash of clans के सारे कम्युनिटी के अपडेट से आप अपडेट रहना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट जरूर कर लेना। बहुत ही जल्दी clash of clans में और भी क्रेजी चीज आ रही है और वो क्या है भाई उसके रिगार्डिंग आपको सब कुछ पता चलने वाला है। तब तक के लिए keep clashing and peace out.